आप सभी को जय मसीह की Hindi Bible Study इस चैनल में आपका स्वागत है। आइए मिलकर हम लोग एक नए विषय को हम सीखेंगे और आज हमारा विषय यह है कि हम एक अच्छी और आत्मिक माँ कैसे बन सकते हैं। How to be a godly mother, इस विषय पर आज थोड़ी देर हम लोग मनन करेंगे। इस संसार में बहुत सारे रिश्ते हैं। पति पत्नी के बीच में एक रिश्ता है, भाई बहनों के बीच में रिश्ता है, माँ बाप और बच्चों के बीच में एक रिश्ता है। इन सारे रिश्तों में हम लोग एक बात को समझ सकते हैं और वो ये है, माँ और अपने बच्चे के बीच में जो रिश्ता है वो बहुत ही एक अलग रिश्ता है, एक अनोखा रिश्ता है। माँ का प्रेम मतलब एक अलग सा प्रेम है। हम लोग जानते हैं माँ नौ महीने तक एक बच्चे को अपने कोख में रखती हैं। वो बच्चे के पूरे डेवलपमेंट के बाद माँ बहुत ही दर्द के साथ एक बच्चे को जन्म देती है। तो माँ होना आसान नहीं है, लेकिन आज बाइबल हमें क्या सिखाती है माँ होने के बारे में, इन बातों पर जब हम लोग मनन करेंगे, हम लोग प्रार्थना के साथ सुनेंगे कि प्रभु आप मुझसे बात करना। जब इस प्रार्थना के साथ, इस मनसा के साथ हम लोग इस वीडियो को सुनेंगे तो मैं विश्वास करती हूँ कि ज़रूर प्रभु की आत्मा हम सबसे बात करेगा। सबसे पहली बात यह है, जैसे ही एक बहन प्रेग्नेंट होती है, उन्हें समझ में आता है कि मैं एक माँ बनने जा रही हूँ। ये बात अच्छे से हमें समझ में आना है कि माँ होना परमेश्वर की ओर से एक बुलाहट है। परमेश्वर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारे हाथ में दे रहा है और इस बात को बड़ी गंभीरता से हमें लेना है। तो हमें ये जब समझ में आता है कि ये प्रभु की ओर से एक बुलाहट है, एक सेवकाई है, तब एक माँ होने का हमारा नज़रिया ही बदल जाएगा। तो सबसे पहली बात जो हमें समझना है वो ये है कि माँ होना परमेश्वर की ओर से एक बुलाहट है, एक सेवकाई है, जिसको हमें पूरी रीति से पूर्ण मन से निभाना है, क्योंकि एक दिन परमेश्वर हमसे ये लेखा लेगा कि क्या तुम एक अच्छी माँ थी या नहीं थी। जिस बच्चे की जिम्मेदारी मैंने तुम्हारे हाथ में दी, क्या उस बच्चे को आपने सही रीति से पालन पोषण कर कर बढ़ाया या नहीं बढ़ाया, इस बात का लेखा हमें परमेश्वर से देना है। इसलिए हमें इस बात पर बहुत फोकस करना है कि मैं प्रभु की इच्छा के अनुसार अपने बच्चे को बढ़ाऊं। तो सबसे पहली बात है कि माँ होना या माँ बनने के बाद जो हमारा जीवन है वो एक प्रभु के प्रति एक सेवकाई है जिसको हम अच्छे रीति से हमें निभाना है। दूसरी बात, एक माँ जिम्मेदार है अपने बच्चे के दो प्रकार के बढ़ोतरी के लिए। एक है शारीरिक बढ़ोतरी और दूसरा है आत्मिक बढ़ोतरी। हम लोग सब जानते हैं शारीरिक बढ़ोतरी पर हम लोग ध्यान देते हैं। जब एक बहन प्रेग्नेंट होती है तब से लेकर क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, कैसे रहना है, इन सारी बातों पर हम लोग फोकस करते हैं। और जन्म देने के बाद भी बच्चे को क्या-क्या खिलाना है, कौन सा महीना क्या खिलाना है, क्या, किस प्रकार वो बच्चा बढ़ना है, ये सारी बातों पर हम लोग फोकस देते हैं। इसलिए शारीरिक बढ़ोतरी पर मैं ज़्यादा फोकस नहीं कर रही हूँ, मैं आत्मिक बातों पर मैं ज़्यादा ध्यान देना चाहती हूँ कि एक माँ जिम्मेदार है कि उनका बच्चा छोटे उम्र से लेकर आत्मिक रीति से बढ़ पाए, और ये जिम्मेदारी प्रभु ने हमारी हाथ में दिया है। जैसे हम लोग शारीरिक बातों पे ध्यान देते हैं, अच्छा बच्चा एक महीना हो गया, तीन महीना हो गया, छः महीना हो गया, अभी ये खा सकते हैं, वो नहीं खा सकते हैं, इस प्रकार उनसे बात करना है। जैसे हम लोग इन सारी बातों पर फोकस करते हैं, वैसे ही आत्मिक विषयों के लिए हमें फोकस करना है। जैसे ही बच्चा एक माँ के कोख में उत्पन्न होना स्टार्ट होता है, जैसे एक माँ को पता चल जाता है, उसी दिन से लेकर अपने बच्चे के लिए प्रार्थना करना स्टार्ट करना चाहिए। आपको ये दुआ करना चाहिए, प्रभु के साथ एक समर्पण लेना चाहिए कि प्रभु आपने दिया हुआ एक बच्चा है, ये बच्चा आपके मार्ग में बढ़े, ये बच्चे का डेवलपमेंट सही से हो, प्रभु आपकी इच्छा इस बच्चे के अंदर पूरा हो जाए। कर कर डे वन से लेकर जब हम प्रेग्नेंट है, समझ में आता है कि हम प्रेग्नेंट है, उस दिन से लेकर आपको प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है। और जब एक बच्चे को हम जन्म देते हैं, पहले दिन से लेकर एक माँ अगर अपने बच्चे के सिर पर हाथ रखकर प्रार्थना करती है, वो सबसे उत्तम बात है। प्रभु से बात करना कि प्रभु ये संतान आपने दिया हुआ दान है, इसको आपकी रीति में आपके वचन के अनुसार बढ़ाने के लिए बुद्धि और ज्ञान देना, ये बच्चा आपकी महिमा के लिए जीने पाए, ये बच्चे का एक होलसम डेवलपमेंट होने पाए। एक आयत मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ लूका के सुसमाचार से। लूका के सुसमाचार उसका चैप्टर टू वर्स 52 में हम इस प्रकार पढ़ते हैं, और यीशु बुद्धि और ढील डौल में और परमेश्वर और मनुष्य के अनुग्रह में बढ़ता गया। देखिए यहाँ पर जब यीशु मसीह बचपन में बढ़ता गया तो यीशु मसीह के जो बढ़ोतरी में चार बातों को यहाँ पर बताया है। एक है यीशु मसीह बुद्धि में बढ़ता गया, मतलब मेंटली यीशु मसीह डेवलप होते गया। दूसरी बात, यीशु मसीह ढील ढोल में फिजिकली भी बढ़ता गया। तीसरी बात, परमेश्वर और मनुष्यों के साथ अनुग्रह में बढ़ता गया। तीसरी बात, परमेश्वर के साथ जो रिश्ता है उस रिश्ते में बढ़ता गया, मतलब आत्मिक बातों में बढ़ता गया। और चौथी बात है मनुष्यों के साथ जो अनुग्रह है, मनुष्यों के साथ जो रिश्ता है उसमें भी बढ़ता गया, मतलब एक सामाजिक एरिया में भी डेवलपमेंट यीशु मसीह का होता गया। देखिए यीशु मसीह मेंटली मतलब मानसिक रीति से, शारीरिक रीति से, आत्मिक रीति से और साथ में सामाजिक रीति में, सब एरिया में यीशु मसीह का डेवलपमेंट होता रहा। तो जब हम लोग एक माँ है, हमें इन चार बातों पर फोकस करना है कि एक बच्चा मेंटली डेवलप हो जाए, एक बच्चा फिजिकली डेवलप हो जाए, एक बच्चा स्पिरिचुअली डेवलप हो जाए और साथ में सोशली, सामाजिक रीति से भी वो बच्चा बढ़ता जाए।
तो इन सारे एरियाज पर हमारा फोकस होना बहुत ज़रूरी है। तो उन सारी बातों के लिए हमें प्रयास करना है। तो आज सबसे पहली बात हमने सीखा कि हर दिन बच्चे के लिए हमें प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, एक बच्चा जैसे ही समझने लगता है उस समय से लेकर जैसे एक माँ बच्चे को कहानियाँ को सुनाती है, उसी प्रकार हमें बाइबल की घटनाओं को बहुत सिंपल कर कर जैसे बच्चे उसको समझ पाएंगे वैसा स्टोरीज उन बच्चों को सिखाना चाहिए। परमेश्वर का ज्ञान एक छोटे उम्र से ही लेकर हमें उनके अंदर डालना है। बच्चे बहुत जल्दी बातों को सीखते हैं और इसलिए हम लोगों को जो है बचपन से ही लेकर, आप अभी पूछेंगे कौन से उम्र से लेकर, वो हम समझ सकते हैं। अगर आप बच्चे से एक पाँच महीने से बात करना स्टार्ट करते हैं, छः महीने बात तो हम लोग वैसे स्टार्टिंग से ही करते हैं, लेकिन पांचवा महीना, छठवां महीना, छोटी-छोटी बातों को लेकर हम लोग जो है बच्चों को सिखा सकते हैं। मैंने ये देखा है, एक छोटे से उदाहरण को मैं आपके सामने बताना चाहती हूँ। एक कभी-कभी हम लोग बहुत प्यार से बच्चों से पूछते हैं, अच्छा आप मम्मी का बेटा हो या पापा का बेटा हो, या मम्मी की बेटी हो या पापा की बेटी है। तो एक बच्चा जो है एक नाम ले लेता है, जैसे बोलता है कि मैं पापा की बेटी हूँ, तो पापा बहुत खुश हो जाता है। कभी-कभी बोलता है मैं मम्मी की हूँ, तो मम्मी बहुत खुश हो जाती है। लेकिन मेरे प्रियो, जब छोटे ही उम्र से हमें क्या सिखाना है कि आप यीशु के संतान हो। तो जब आप पूछते हैं कि आप मम्मी का बच्चा है या पापा का बच्चा है, तो बच्चे के अंदर ऐसा ज्ञान होना चाहिए, वो कहना चाहिए मैं तो यीशु का बच्चा हूँ, मैं तो परमेश्वर का बच्चा हूँ। इस प्रकार का एक ज्ञान कि हमारा बच्चा किसका है और परमेश्वर का स्वभाव क्या है, परमेश्वर वचन में लिखा हुआ हर एक घटना को हम सिंप्लीफाई कर कर छोटी-छोटी कहानियों को बनाकर हम बच्चों को सिखाएं। और जो जो बातें हम लोग बच्चों को सिखाएंगे बच्चे उसको याद करेंगे। एक और आयत है जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ और वो है नीति वचन बाईसवां अध्याय और उसकी छठवीं आयत आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। लड़के को उसी मार्ग की शिक्षा दे जिसमें उसे चलना है और वे बुढ़ापे में भी उससे ना हटेगा। जब हम बचपन से ही हमारे बच्चों को ज्ञान और बुद्धि देते हैं तब हमारे बच्चे वचन के अनुसार ही जिएंगे। यहाँ पे लिखा है और वो बुढ़ापे में भी उससे नहीं हटेंगे। मतलब बड़े होने के बाद, बुजुर्ग होने के बाद भी बच्चे बाइबल के सिद्धांतों को नहीं छोड़ेंगे। तो सबसे पहली बात, हर दिन अपने बच्चे के लिए प्रार्थना करना। दूसरी बात, अपने बच्चे को बाइबल की बातों को सिखाना है। जैसे ही हमारा बच्चा बढ़ता जाएगा और भी गहरी बातों को हम लोग सिखा सकते हैं। तो उसके लिए एक और बात आप कर सकते हैं, बचपन से लेकर आपके बच्चों को संडे स्कूल में छोड़िएगा। आपकी कलीसियाओं में संडे स्कूल होगा जहां पर छोटे बच्चों को गाना सिखाया जाता है, एक एक एक्टिविटी कराया जाता है, वचन सिखाया जाता है। तो एक भी संडे मिस किए बिना आप अपने बच्चों को संडे स्कूल में ले जाइए ताकि वो लोग प्रभु की बातों को सीख पाए।
तीसरी बात यह है कि जैसे एक बच्चा उम्र में बढ़ता है, हम देख सकते हैं कि वो बच्चा कभी-कभी गलत बातों को करते हैं, कभी-कभी बहुत प्यारा बातों को और सही बातों को करते हैं। लेकिन हम लोग इस प्रकार सोचते हैं बच्चा छोटा है तो गलत किया तो भी हम लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। लेकिन एक छोटे उम्र से लेकर हमें बच्चों को सिखाना है क्या सही है क्या गलत है। अगर हम देख रहे हैं कि हमारा बच्चा झूठ बोल रहा है तो बच्चा छोटा है बोलकर हंसकर उसका मजाक उड़ाकर उसको बहुत लाइटली नहीं लेना चाहिए। फिर बच्चे को ऐसा लगेगा कि झूठ बोलना ठीक है, वो आगे भी जाकर झूठ बोलेगा, फिर बड़ा होकर हम उसको समझाएँगे तो वो उतना समझ नहीं पाएगा। तो बचपन से लेकर जब एक झूठ बोलता है, हमें वहाँ पर अनुशासन कराना है, वहाँ पर हमें सिखाना है कि सही क्या है गलत क्या है। अगर एक बच्चा बुजुर्गों के ऊपर या बड़ों के ऊपर चिल्लाकर बात करता है तो हम नज़रअंदाज ना करें, लेकिन उस बच्चे को वहाँ पर सिखाएं कि बेटा बड़ों का इज्जत करना बहुत ज़रूरी है, बाइबल में ऐसा लिखा है। इस प्रकार की छोटी-छोटी बातों को हमें बच्चों को सिखाना है। सही और गलत के बीच में हमें एक पहचान लेकर आना है। बहुत से वक्त हम लोग जो है छोटे बच्चों को आराधनालय में लेकर जाते हैं, जैसे हम लोग चर्चेस में लेकर जाते हैं, तो हम लोग उनको छूट देते हैं, तुम यहाँ से भागो वहाँ से भागो। जैसा एक बच्चा दो साल का है, तीन साल का है, बच्चा यहाँ वहाँ भागते रहता है, लेकिन वही बच्चा स्कूल में जाकर बैठता है। तो हमें ये ध्यान देना है कि हमारे बच्चों को हर प्रकार के अनुशासन में हमें बढ़ाना है कि कलीसिया में आए तो सबके साथ बैठना है, हमें उसको घर में ही बोलकर समझाकर लेकर आना है कि बच्चे कि हम आपसे ये एक्सपेक्ट करते हैं। और दूसरी बात, अगर वो बच्चा नहीं मानता है तो हम उनके लिए प्रार्थना भी करें और साथ में उनको अनुशासन भी करें। एक छोटा सा मार उनके हाथ में देने से कुछ नहीं जाता है। हमारे बच्चे के अंदर एक डर आता है कि हाँ अगर मैं गलत किया तो मुझे मार पड़ेगी। देखिए हमारा मारने का तरीका भी वैसा होना चाहिए। हम लोग उस बच्चे का शरीर को तोड़ना नहीं चाहते, लेकिन उनको डराना चाहते हैं कि बेटा अगर तूने सही नहीं किया तो एक छोटी सी मार लगेगी। इसका मतलब बचपन से ही सही और गलत का पहचान हमें उन्हें देना बहुत ज़रूरी है। अगला बात यह है कि जैसे ही एक बच्चा को हम लोग बढ़ाते हैं, शारीरिक रीति से, आत्मिक रीति से, सामाजिक रीति से, मानसिक रीति से, सब रीति से हम बढ़ाते हैं, साथ में हमें उनको ये एहसास भी और ये ज्ञान भी देना है कि बेटा तू जन्म से लेकर पाप में पला बड़ा है, तुझे उद्धार की ज़रूरत है। और उद्धार कैसे मिलेगा, यीशु मसीह इस संसार में क्यों आए कर कर बचपन से जब हमारे बच्चों को हम सिखाएँगे कि स्वर्ग जाने वाला रास्ता क्या है, तो उनके जीवन में बहुत सारी प्रॉब्लम से उन लोग बच पाएँगे। जैसे अकेलापन हो, निराशा हो, डिप्रेशन हो, सुइसाइडल थॉट्स जो है, इन सारी बातों से हमारे बच्चे बचे रहेंगे, क्योंकि उनके पास एक ज्ञान है कि यीशु मसीह पापों से हमको उद्धार देता है, यीशु मसीह हर श्रापों से हमको छुड़ाता है। ये सारा ज्ञान जब बच्चे के अंदर होता है तो वो बच्चा जो है और अच्छे से बढ़ पाता है। तो एक बच्चा उद्धार पाना है, किस उम्र में उद्धार पाना है इसके लिए एक स्पेसिफिक उम्र नहीं है। एक माँ अपने बच्चे को देखकर समझ सकती है। मैं तो ये समझती हूँ कि एक पाँच साल छः साल से लेकर बच्चा ये समझ पाएगा कि मुझे स्वर्ग जाने के लिए रास्ता क्या है, मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, बच्चा अच्छे से समझ पाता है। तो बच्चे को जो है उद्धार के मार्ग में लेकर आना एक माँ की जिम्मेदारी है। तो इस बात पर भी हम लोग फोकस करें। अगला हम लोग देख सकते हैं कि परमेश्वर हर एक के अंदर कुछ वरदानों को देता है। एक माँ होने के नाते मेरी ये जिम्मेदारी बनता है कि मैं जब अपने बच्चे को ऑब्जर्व करती हूँ, देखती हूँ, उसके साथ खेलती हूँ, बात करती हूँ, खिलाती हूँ, मैं अपने बच्चे में पहचान पाऊँ कि परमेश्वर ने उनके जीवन में कौन सा वरदान दिया है। बहुत से वक्त कम उम्र में ही हम लोग समझ पाते कि अच्छा ये बच्चा अच्छे से गाता है। कभी-कभी हमें पता चलता है अच्छा ये बच्चा बहुत जल्दी बात करने लगा, सही रीति से ये बात करता है, या फिर ये बच्चा अच्छे से ड्राइंग कर पाता है, ये बच्चे जो है अच्छे से नाटक कर पाता है। हम लोग उनके गुणों को पहचान सकते हैं और उनको समझाए कि बेटा ये एक गिफ्ट है जो आपको परमेश्वर से मिला। और जब ये बच्चा समझेगा कि प्रभु ने मुझे एक गिफ्ट दिया है, मुझे उसको यूज़ करना है, तो बच्चा भी सोचने लगता है। तो हर एक माँ की ये जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चे के गिफ्ट को पहचाने, वरदान को पहचाने और उसमें उसको बढ़ने के लिए मदद करे। बहुत से वक्त प्रॉब्लम यह है कि हमने हमारे बच्चे के लिए कुछ सोच कर रखा है और हम हमारी ही इच्छा उनके जीवन पर फोर्स करते हैं, ज़बरदस्ती करते हैं। हमको लगता है ये उनके लिए बहुत उत्तम है, लेकिन मेरे प्रियो ये बच्चा हमारा तो ज़रूर है, लेकिन हमारा बच्चा होने से पहले उनका पहला जो रिलेशनशिप है वो है परमेश्वर के साथ। हमारे बच्चे परमेश्वर के हैं और उसके बाद हमारे हैं। तो परमेश्वर हमारे बच्चों के लिए एक उद्देश्य को रखा है, एक योजना को रखा है। ये हमारे बच्चे समझना चाहिए कि प्रभु ने उनके लिए एक योजना रखा है। इसलिए हमारे प्लान्स और हमारे बच्चों के प्लान से बढ़कर हमें ये दुआ करना है कि प्रभु आपकी योजना मेरे बच्चों के जीवन में पूरा हो जाए। और जब हम इस बात को समझते भी हैं तो उसमें एक अड़चन हम ना बनाएं। बहुत से वक्त ऐसा भी होता है कि प्रभु की इच्छा जो हमारे बच्चों के प्रति है वो हमें पसंद नहीं है। एक उदाहरण देना चाहती हूँ, अगर परमेश्वर ने आपके बच्चे को सेवकाई के लिए बुलाया, सबको बुलाता, बुलाहट नहीं है, लेकिन अगर कुछ बच्चों को सेवकाई के लिए बुलाया है तो माँ-बाप उसमें अड़चन ना लाए। और एट द सेम टाइम अगर आपके बच्चे को परमेश्वर ने इस प्रकार का एक बुलाहट दिया है कि वो एक आर्टिस्ट बने या कि वो एक पुलिसमैन बने या वो एक डॉक्टर बने, कुछ भी अगर प्रभु ने एक उद्देश्य रखा है तो उसके बीच में जाकर नहीं बोलना कि देखो हमारा परंपरा से ये चल रहा है, तुम यही करना, तुम वो नहीं करना, कर कर हम लोग एक अड़चन ना बने। हम लोग का प्रार्थना होना चाहिए कि प्रभु आपने जो उद्देश्य हमारे बच्चों के लिए रखा है, जन्म से लेकर, जन्म से पहले ही प्रभु आपने हमारे बच्चे को देखा है, आपने एक उद्देश्य रखा है। परमेश्वर यिर्मयाह से यही कहता है कि तेरा जन्म होने से पहले ही मैंने तुझे देखा है और तुझे एक भविष्यवक्ता होकर ठहराया है। तो उसी बात हमारे बच्चों के साथ भी लागू है। हमारे बच्चों के बारे में परमेश्वर ने योजनाओं को रखा है, तो हम लोग ये फोकस करें और बच्चों को ये सिखाएं कि बच्चा या बेटा या बेटी, आपको वही करना है जो परमेश्वर आपके जीवन के बारे में चाहता है। तो कैसा एक बच्चा समझेगा जब वो आत्मिक रीति से बढ़ रहा हो, तब उस बातों को उन लोग अच्छे से समझ पाएंगे। इस बात को समझने के लिए एक बहुत अच्छा उदाहरण है, वो है मरियम के जीवन से। मरियम कुंवारी थी और जब स्वर्गदूत मरियम के पास आकर कहता है कि तू एक बच्चे को जन्म देगी, एक बेटा को जन्म देगी, तब मरियम वहां पर क्या कहती है, उस आयत को मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। लूका उसका पहला अध्याय और अड़तीसवां आयत, वन वर्स थर्टी एट, यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, मरियम ने कहा, देख मैं प्रभु की दासी हूँ, मुझे तेरे वचन के अनुसार हो। देखिए मरियम क्या कहती है, मैं प्रभु की दासी हूँ, जो परमेश्वर की इच्छा है वो मेरे जीवन में हो जाए। उसी समान हमें परमेश्वर से हमारे बच्चों के लिए प्रार्थना करना है, प्रभु हम आपके हैं, हमारे बच्चे आपके लिए आपके हैं, जो आप चाहते हैं वही हमारे बच्चों के जीवन में पूरा हो कर कर हमें प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है। अगला विषय यह है कि जब हम हमारे बच्चों से बात करते हैं, बहुत नेगेटिव बातें हमें नहीं करना है। इनफैक्ट कोई भी नेगेटिव बातें हमें नहीं करना है, लेकिन हम ऐसी बातें करें जिसके उनके कॉन्फिडेंस बढ़ जाए और उन्हें ये एहसास हो कि मेरी माँ मुझसे प्रेम करती है, परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है, मेरा जीवन श्रेष्ठ है, वैल्यूबल है, अनमोल है। इस प्रकार का एक एहसास के साथ, एक विश्वास के साथ उनको बढ़ना है। बहुत से वक्त हम लोग जब बच्चों को डांटते भी हैं, ऐसे डांटते हैं कि बच्चे अपने आत्मविश्वास को ही खो बैठते हैं, फिर उनके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं है। इसलिए हम लोग ये दुआ करें और ये प्रयास करें कि उनको बड़े प्यार से बढ़ाए और साथ में उनके अंदर ये एहसास दे कि वो लोग परमेश्वर के लिए बहुत श्रेष्ठ है। अगली बात जो हमें सीखना है वो ये है कि बच्चों के बीच में हमें कंपेयर नहीं करना है, ना हमें पक्षपात दिखाना है। बहुत से वक्त नहीं जानते हुए भी या नहीं चाहते हुए भी हम लोग हमारे बच्चों के बीच में पक्षपात करते हैं। हमारे स्वभाव से दिख जाता है कि माँ एक से ज़्यादा प्यार करती है और एक से कम प्रेम करती है। ये बच्चों पर बहुत बुरा असर डालता है। हम बाइबल में भी इस घटना को देखते हैं कि रिबका के पास दो जुड़वे बच्चे थे, एसाव और याकूब।
और रिबका जो है याकूब से ज़्यादा प्यार करती थी और अपने हस्बैंड को धोखा देने के लिए तक वो तैयार थी। हम वो पूरा घटना को जानते हैं। उसके कारण क्या नतीजा होता है, याकूब के जीवन में भी याकूब धोखा को पाता है। ये सारी बातों को हम लोगों ने सीख लिया। तो मेरे प्रिय मम्मी लोगों, कि जब हम लोग एक माँ है ना, बच्चे को दूसरे बच्चों के साथ कंपेयर करें, अच्छा उनको इतना मार्क्स मिला तुमको नहीं मिला, उन लोग ऐसे गा रहे तुम ऐसे नहीं गा रहे। प्रभु ने सबके लिए अलग-अलग योजना रखा है, तो हम लोग कंपेयर ना करें, तुलना कर, ना करें, और दूसरी बात पक्षपात ना करें। हमें प्रार्थना करना है, हमसे नहीं हो सकता, हम तो इंसान हैं, तो हमें प्रार्थना करना है प्रभु ऐसा अनुग्रह हम पर दे कि हम सारे बच्चों को एक साथ बढ़ाएं, किसी को ज़्यादा प्रेम किसी को कम प्रेम ना दे। बहुत से वक्त ऐसा होता है कि गलती एक जन करता है, डांट किसी और बच्चे को मिल जाता है, तो बच्चे के अंदर भी एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स बन जाता है। तो हम प्रार्थना करें प्रभु एक माँ होने के लिए, एक अच्छी माँ होने के लिए बुद्धि और ज्ञान से आप मुझे भर देना। इस प्रकार जब आप प्रार्थना करोगे जरूर परमेश्वर एक अच्छी माँ बनने के लिए आपको हेल्प करेगा। अगली बात जो हमें फोकस करना है वो ये है कि हम लोग एक स्वार्थी माँ ना बने। बहुत से वक्त हम लोग ऐसे स्वार्थ हमारे बच्चों के प्रति दिखाते हैं, हम लोग पूरा ध्यान हमारे बच्चों को देते हैं जो अच्छा है, लेकिन बुरा यह है जब हम दूसरों को तुच्छ समझते हैं। हमको ऐसा लगता है दूसरे बड़े या ना बड़े हमको कुछ पड़ी नहीं, लेकिन हमारे बच्चे बढ़ना चाहिए। मत्ती के सुसमाचार बीसवां अध्याय में हम लोग देख सकते हैं कि जबदी के पुत्रों दो बेटे थे, उनकी माँ यीशु के पास आती है और कहती है कि मेरे पास एक रिक्वेस्ट है। जब यीशु बोलता है बताओ आप क्या चाहते हो, तब वो दोनों लड़कों की माँ, जबदी के पुत्रों की माँ यीशु से कहती है कि मैं ये चाहती हूँ कि मेरे दोनों बच्चे आपके साथ बैठे, एक आपके लेफ्ट साइड में और एक आपके राइट साइड में। देखिए सारे चेले वहां पर खड़े हैं, बारह चेले खड़े हैं, उनमें से दो भाई लोगों की माँ आकर इस प्रकार कहते हैं। वहां पर हम पढ़ सकते हैं बाकी के दस चेले ये सुनकर नाराज हो गए। देखिए हम ऐसे भी माँ ना बने कि हम दूसरों को तुच्छ समझें और हमारे बच्चों को बढ़ाने की कोशिश करें। हम लोग ये प्रार्थना करें कि प्रभु आपकी इच्छा हमारे जीवन में पूरा हो जाए। और साथ में ये भी आपको याद दिलाना चाहती हूँ, अगर आप एक प्रार्थना करने वाली माँ है तो ज़रूर प्रभु आपके बच्चों को आदर देगा, प्रभु आपके बच्चों को उठाएगा, प्रभु की इच्छा, प्रभु की योजना आपके बच्चों के जीवन में पूरा हो जाएगा। लेकिन हमें हर दिन उनके लिए प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है, और वो भी स्वार्थ बिना प्रार्थना करना है कि प्रभु आपकी इच्छा, आपकी योजना हमारे बच्चे के अंदर पूरा हो। अगली बात यह है कि जब हम लोग हमारे बच्चों को सिखाते हैं, साथ में हम भी वही करें जो हम सिखाते हैं।
अगर हम बच्चों को सिखाते हैं बेटा झूठ नहीं बोलना, और हम उन्हीं के सामने दूसरों से झूठ बोलते हैं, तो हमारे बच्चे उस बात को देखते हैं कि अच्छा मम्मी तो झूठ बोल रही है, मम्मी बोल तो कुछ रही है, कर तो कुछ रही है, इसका मतलब हम भी यहाँ वहाँ झूठ बोल सकते हैं। इस प्रकार का एक विचार बच्चों के अंदर आ सकता है। हम बोलते हैं बच्चे आप लोग लड़ना नहीं, लड़ाई करना बुरी बात है, वो पाप है, और हम ही हमारे पड़ोसी के साथ लड़ रहे हैं, हम ही हमारे कलीसिया में दूसरे बहनों के साथ लड़ रहे हैं, उनकी बुराइयों को हमारे घर में हम कर रहे हैं। तो बच्चे क्या सीख रहे हैं कि हाँ बाइबल कुछ बताता है वो ठीक है, लेकिन हम लोग हमारी मनमानी कर सकते हैं। तो हर एक माँ की एक जिम्मेदारी है कि वो स्वयं बच्चों के लिए एक अच्छा मिसाल ठहरे, एक अच्छा एग्जाम्पल ठहरे। बच्चे हमारे जीवन को देखकर बोलना चाहिए कि मेरी माँ कभी लड़ती नहीं, मेरी माँ कभी बिना कारण गुस्सा नहीं करती है, मेरी माँ जो है प्रार्थना करती है, मैं तो देखती हूँ मेरी माँ एक घंटा बैठ के प्रार्थना करती है, या रात को उठकर प्रार्थना करती है, भोर को उठकर प्रार्थना करती है। इस प्रकार का एक गवाही हमारे बच्चे हमारे बारे में बोलना चाहिए, तभी जाकर हम उनको बोल सकते हैं बेटा तुझे भी प्रार्थना करना है। कब हम बोल सकते हैं? जब हमारे बच्चों को मालूम है कि माँ स्वयं एक प्रार्थना, एक अनुशासित रीति से प्रार्थना करती है और माँ ये बातें मुझे समझा रही है, तो मुझे भी इस बातों को करना है। तब बच्चा करेगा जब हम लोग उस बात को करेंगे। तो मेरे प्रियो, हर एक एरिया जो जो बातें हम हमारे बच्चों को सिखाते हैं वो हमें करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम बोलते हैं, मैंने बहुत सारे ऐसे ग-, माँ लोगों के मुंह से सुना है, हमारे बच्चे कभी बाइबल नहीं पढ़ते, हमारे बच्चे कभी प्रार्थना नहीं करते हैं, हमारे बच्चों का आत्मिक विषय में इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन एट द सेम टाइम मैं ये भी समझ पाती हूँ कि मम्मी लोग भी तो नहीं कर रहे हैं, माँ स्वयं बाइबल नहीं पढ़ रही है, लेकिन माँ क्या चाहती है कि उनका संतान या उनका बेटा बेटी जो है बाइबल पढ़े। ये कभी नहीं हो सकता है। बच्चा हमको देखकर ही सीखेगा, हमारा स्वभाव अपनाएगा। तो हम लोग ये प्रार्थना करें, प्रभु हमारे बच्चों के लिए हम लोग एक अच्छा मिसाल, एक अच्छा उदाहरण रहे। अगली बात, हम लोग ऐसा एक माहौल बच्चों के लिए बना कर दे जहां पर बच्चे अच्छे रीति से डेवलप हो सकता है। और दू-, उसके साथ साथ हमें ये बात पर ध्यान देना है कि बच्चे अपने दिल की बात खोलकर हमसे कहे, ऐसा एक रिलेशनशिप हमारा होना चाहिए। माँ और बच्चे के बीच में जब मैं कहती हूँ अनुशासन होना चाहिए, हाँ स्ट्रिक्टनेस होना चाहिए, उसके साथ साथ ही प्यार, कोमलता, एनकरेजमेंट, ये सारी बातें होना चाहिए। और एक माँ अपने बच्चे को एनकरेज करना चाहिए। माँ अपने बच्चे से कहना चाहिए, बेटा बेटी अगर तुझे कुछ भी आकर मुझसे बोलना है, कुछ भी पूछना है, तुम आकर बोल सकते हैं। बहुत से वक्त हमारे बच्चे कुछ कुछ एरिया में संघर्ष करते हैं, लेकिन वो लोग खुल्लम खुल्लम आकर हमसे बोलते नहीं है, क्योंकि उनको डर लगता है हमारी माँ हमको डांटेगी, हमारी माँ हमको मारेगी। तो हम लोग इतना भी कठोर ना बने कि बच्चा अपना दिल की बात हमसे शेयर नहीं कर पाते। देखिए, जैसे एक बच्चा स्कूल जाता है, तो स्कूल में होने वाली सारी बातें हमसे आकर बोलता है, तो हम उसको सुनने के लिए भी तैयार रहें और साथ में अगर एक बच्चा कुछ बोले तो उसको ऐसा भी ना डांटे कि अगली बार वो आकर हमसे शेयर ही ना करे। हम लोग प्रभु से एक विशेष अनुग्रह को मांगना है कि ये हम प्रभु हमसे नहीं होता है बच्चों को पालने पोसने में, आपका अनुग्रह हम पर रहे कि हम समझ पाए कि कहाँ पर हम क्या बात बोले, क्योंकि हमारी हर एक बात जो है उन पर असर डालता है। तो कल का दिन अगर आपका बच्चे के ऊपर दूसरे बच्चे दबाव डाल रहे, एक पीयर प्रेशर कर रहे हैं, आपके बच्चा जवान हो गया है और उसके अंदर जो है बहुत सारे कंफ्यूजन है कि मुझे ये करना है नहीं करना है, बाइबल में तो ये नहीं लिखा है, क्या मुझे ऐसे करना है, तो एक बच्चा खुल्लम खुल्लम आपके पास आकर पूछना चाहिए और आप उनको जो बाइबल सिखाता है वही सिखाना चाहिए। जो हमारी परंपरा से चलता है वो सिखाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो वचन सिखाता है उसके लिए हमें भी वचन का एक अच्छा ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। तो मेरे प्रियो, हम लोग ऐसे एटमॉस्फेयर क्रिएट करें जहाँ पर अनुशासन भी हो, प्रेम भी हो, बच्चे हमारी कोमलता को भी अनुभव करें और बच्चे जो है इस ऐसा एक माहौल में पले बढ़े जहाँ पर उनका पूर्ण डेवलपमेंट होने पाए। बाइबल में से जल्दी से कुछ अच्छे मम्मी लोगों के उदाहरण को आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ। और सबसे पहला है मूसा की माँ योकेबेद के बारे में हम सीख सकते हैं। योकेबेद जब जन्म दे रही थी उस समय पर फिरौन राजा ने एक नियम निकाला था कि जितने इजरायली लड़के जन्म लेंगे सबको नील नदी में फेंक कर खत्म किया जाए। लेकिन योकेबेद जो मूसा की माँ है, मूसा को देखा और उनको ये समझ में आया कि ये बच्चा अलग है। कैसे पता चला इनको ये अलग है? क्योंकि ये परमेश्वर ने जो दिया हुआ अनुग्रह के द्वारा अपने संतान को देखा। जब दूसरे माँ के बच्चों को छीन कर नील नदी में फेंका गया, यहाँ पर योकेबेद दृढ़ होती है, हिम्मत से राजा के नियम के खिलाफ जाती है। देखिए, ये एक आम बात नहीं है। योकेबेद के ऊपर दंड हो सकता है, योकेबेद को खुद मारा जा सकता है क्योंकि योकेबेद राजा के खिलाफ काम कर रही हैं। लेकिन मेरे प्रियो, हमें ऐसी माँ बनना चाहिए जिनके अंदर हिम्मत हो, जो हमारे बच्चों को जो है बुराई से हम बचा कर रखें। देखिए, बहुत से वक्त हमारे बच्चे छोटे उम्र में टीवी देखते हैं, सीरियल देखते हैं, इतने गेम्स के साथ एडिक्टेड हो जाते हैं। हमारी जिम्मेदारी है कि इन सारी बुरी बातों से हमारे बच्चों को हम बचा कर रखें। जैसे योकेबेद ने फिरौन से उस, उनके बच्चे को बचा कर रखा, वैसे ही हम इस संसार की गंदगी से हमारे बच्चों को हम बचा कर रखें। हम बाद में जानते हैं योकेबेद के तीनों बच्चे जो है इज़राइल के अगुए बने, हारून, मरियम और मूसा। तीनों मिलकर इज़राइलियों को जो है मिस्र देश से निकाला और वायदे की देश की ओर लेकर चला। क्यों? उनकी माँ जिम्मेदार थी, उनको एक अच्छी माँ मिला। मेरे प्रियो, हम भी प्रार्थना करें कि प्रभु हमें योकेबेद समान बुराई से हमारे बच्चों को बचाने के लिए आप हेल्प करना। दूसरी बात हम हन्ना के जीवन में देख सकते हैं। हन्ना के पास संतान नहीं था, उसने प्रार्थना किया, परमेश्वर ने उसके परिवार में एक संतान दिया और हन्ना ने प्रभु से ये प्रॉमिस किया था कि प्रभु आप मुझे एक संतान दोगे तो मैं वापस आपकी सेवकाई के लिए दे दूंगी। और जैसे ही परमेश्वर ने उसकी प्रार्थना सुना, उसके जीवन में, उसके परिवार में एक संतान आया, वो बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया। हन्ना प्रभु से जो वायदा किया उस वायदे को वो पूरा करती है। क्यों पूरा करती है? क्योंकि वो प्रभु से प्रेम करती है। यहाँ पर ऐसी एक माँ जो अपने बच्चे से ज्यादा प्रभु से प्रेम करती है और इसलिए परमेश्वर की इच्छा उस बच्चे के अंदर पूरा करती है। मेरे प्रियो, हमारे बच्चों से हमें बहुत ज्यादा प्यार करना है, जितना हो सकता है सब कुछ हमारे बच्चों के लिए हमें करना है, प्रेम दिखाना है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें परमेश्वर से सबसे ज्यादा प्रेम करना है, उसके बाद बच्चों से प्रेम करना है। प्रभु से बढ़कर अगर आप अपने बच्चों से प्रेम करेंगे तो वो आपके जीवन के लिए हानिकारक बन जाएगा। तो मेरे प्रियो, इस बात को समझना है, सबसे पहले बच्चों से नहीं लेकिन परमेश्वर से हमें प्रेम करना है। तीसरी बात हम लोग दूसरा राजा की किताब में पढ़ सकते हैं। एक विधवा स्त्री एलीशा के पास आती है और वो कहती है कि मेरा हस्बैंड का डेथ हो गया, अब हमारे परिवार पर कर्ज है, मेरे दो लड़के हैं, मैं कर्ज नहीं चुका पा रही हूँ, तो दूसरे लोग आकर मेरे लड़कों को लेकर जाएंगे, उनको गुलाम बनाएंगे। वहां पर वो एलीशा से विनती करती हैं और एलीशा उनके लिए एक राह दिखाता है और वहां पर परमेश्वर का अद्भुत कार्य होता है और वो दोनों लड़के गुलामी से जा, गुलामी में जाने से बच जाते हैं। मेरे प्रियो, ऐसी एक माँ जो अपने समस्या को लेकर प्रभु के दास के पास आती है और आज हम लोग जो है डायरेक्ट प्रभु के पास लेकर आ सकते हैं। हमारे बच्चों के जीवन में भी बहुत सारे संघर्ष है, बहुत सारी ऐसी आदतें हम देखते हैं जो सही नहीं है। उन सारी बातों को लेकर हमें प्रभु के पास आना है। पड़ोसियों को, फ्रेंड्स को, रिश्तेदारों को जाकर बोलने की जरूरत नहीं, मेरा बच्चा ऐसा बिगड़ रहा है, मेरा बच्चा वैसा हो रहा है। हमारे बच्चे की गलतियों को चर्चा ना करें, लेकिन हमारे बच्चों के गलतियों को लेकर हम प्रभु के पास लेकर आए और परमेश्वर जो उस विधवा के बच्चों को बचाया, वही परमेश्वर हमारे बच्चों को भी बचाएगा। चौथी और आखिरी माँ का एग्जाम्पल मैं देना चाहती हूँ, वो है तीमुथियुस की माँ और साथ में नानी। उनके बारे में हम पढ़ सकते हैं। पौलुस कहता है कि तुम्हारी माँ और नानी के द्वारा दिया हुआ विश्वास और शिक्षा पर तुम थामे रहना और आगे बढ़ना। एक ऐसी माँ जो वचन का ज्ञान को अपने बेटे को, बेटे के अंदर दिया। हम भी ऐसे ही माँ बने जो प्रभु का वचन को लेकर हम हमारे बच्चों के अंदर ट्रांसफर करें, उनके लिए एक अच्छा टीचिंग दे और हमारा लाइफ भी, हमारा जीवन भी उनके लिए एक आशीष का कारण बन जाए। समाप्त करने से पहले एक और पॉइंट मैं बताना चाहती हूँ। दबोरा के बारे में हम न्यायियों के किताब में पढ़ सकते हैं। देबोरा अपने बारे में कहती है, जब तक मैं इज़राइल की माता दबोरा अपने आप को किस शब्द से संबोधित करती है? वो कहती है, मैं इज़राइल की माता हूँ, इज़राइल की माँ हूँ। मेरे प्रिय बहनों, आप में से बहुत सारी बहनें सेवकाई में है, तो हमें ये समझना है प्रभु ने हमें शारीरिक बच्चे दिया है, साथ में प्रभु ने हमें आत्मिक बच्चे भी दिया है। हो सकता है वो लोग उम्र में हमसे भी बड़े होंगे, लेकिन वो आपकी आत्मिक बच्चे हैं। तो जैसे आप अपने स्वयं के शारीरिक बच्चों का ख्याल रखते हैं, उसी समान आपको अपने आत्मिक बच्चों का भी ख्याल रखना है। उनको आत्मिक बातों में उनको डायरेक्शन देना है, अगुवाई करना है, सही क्या है गलत क्या है सिखाना है। और वो भी एक माँ का दिल आपके अंदर होना बहुत ज़रूरी है। इग्नोर नहीं करना चाहिए, उनको जो करना है करने दो, वैसे हमें नहीं बोलना है। तो सेवकाई में जितने बहनें हैं उन सबको मैं एनकरेज करना चाहती हूँ, एक अच्छी आत्मिक माँ आप बने। बातों को बहुत केयरलेसली ना लें, क्योंकि ये परमेश्वर ने हमें दिया हुआ एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। उस जिम्मेदारी का महत्व समझकर हम लोग एक अच्छी माँ बन पाए। मैं प्रार्थना करती हूँ कि ये वचन के द्वारा आप आशीषित हो जाए और एक अच्छी माँ बन पाए। आइए हम लोग दो क्षण प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। प्रभु, हम सब बहनें हमारे लिए प्रार्थना करते हैं, हम सब एक अच्छी माँ बन पाए परमेश्वर पिता। हमारा हृदय प्रभु आपके मन के अनुसार का होने पाए, ताकि हम समझ पाए प्रभु हमारे बच्चों को हमें कैसे बढ़ाना है, क्या शिक्षा देना है, उनके लिए क्या प्रार्थना करना है, कैसे प्रार्थना करना है, कैसे बढ़ाना है, इस बुरे संसार में उनको कैसे बचा कर रखना है। इन सारी बातों का ज्ञान आप हमारे अंदर देना कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी। अगर कोई भी माँ निराशा में है प्रभु, अगर कोई भी माँ अपने बच्चों को लेकर रो रही है, मैं प्रार्थना करती हूँ एक अद्भुत कार्य आप अपने बच्चों के, आप अपने बेटियों के जीवन में करना कर कर मैं दुआ करती हूँ। आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमीन। गॉड ब्लेस you all. जय मसीह की।